Welcome back guys to the NBS blockchain course. इससे पहले की वीडियो में हमने डेमो blockchain को स्टार्ट किया, जिसमें हमने ब्लॉक्स एंड उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को एक्सप्लोर किया। सो, ये वीडियो इससे पहले वाली वीडियो का कंटिन्यूस पार्ट है, जिसमें हम डेमो blockchain को देखेंगे और इसकी सिक्योरिटी के रिलेटेड बात करेंगे। जैसे कि हमने blockchain को देखा कि जब एक ब्लॉक माइन होकर कंप्लीट होता है तो उसके बाद एक न्यू ब्लॉक माइन होने के लिए रेडी रहता है। सेम प्रोसेस में नेक्स्ट ब्लॉक में भी डाटा ऐड होना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर मैं एक चीज़ कंफर्म करता कर दूं कि डाटा क्या है। डाटा बेसिकली हमारी ट्रांजैक्शंस ही हैं जो हम cryptocurrency एक दूसरे से एक्सचेंज करते हैं, वो इन ब्लॉक्स में ऐड होती रहती हैं और ब्लॉक्स में ट्रांजैक्शंस का डाटा ऐड हो जाता है। सो bitcoin की blockchain या बिटकॉइन प्रोटोकॉल में एक ब्लॉक 10 मिनट के बाद माइन होता है, मतलब हर 10 मिनट के बाद न्यू ब्लॉक की बारी आ जाती है। और करंट ब्लॉक, और इस टाइम जो करंट ब्लॉक है वो बिटकॉइन में वो सात लाख अठानवे हजार और तीन सौ है। और इस तरह वर्ल्ड वाइड ट्रांजैक्शंस होती हैं और miners माइन करके ब्लॉक का हैश जनरेट करते हैं और न्यू ब्लॉक्स ऐड करते रहते हैं। तो इस तरह से ब्लॉक्स बनते हैं। होप्स हो कि आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से ब्लॉक बनते हैं और इस टेक्नोलॉजी के नाम की तरह एक चेन बन जाती है जिसको हम blockchain बोलते हैं। So back to the main topic कि जब एक ब्लॉक माइन होता है तो उसका हैश नेक्स्ट ब्लॉक में ऐड होता है, जिससे सिक्योरिटी मजीद पावरफुल बन जाती है। और जब कोई हैकर blockchain के किसी भी ब्लॉक में कोई चेंज करने की कोशिश करे तो उससे अपनी तो उससे अब पूरी blockchain इफेक्ट होगी। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने ये एक ब्लॉक का डाटा चेंज करने की कोशिश की तो ब्लॉक का हैश चेंज हो गया, और जब किसी ब्लॉक का हैश चेंज होगा तो नेक्स्ट ब्लॉक में मौजूद प्रीवियस ब्लॉक का हैश भी चेंज होगा। तो इस तरह पूरी blockchain इफेक्ट होगी। इसलिए blockchain में किसी भी ब्लॉक से डाटा को चेंज करना एक तरह से इम्पॉसिबल है, क्योंकि अगर आप एक क्योंकि अगर आप एक एक करके सारे ब्लॉक्स को माइन करते हैं तो आपको अभी तक का डाटा चेंज करने के लिए तकरीबन 200 साल लग जाएंगे, क्योंकि इतना बड़ा डाटा चेंज करने के लिए आपको इतना टाइम तो रिक्वायर करना ही पड़ेगा।
तो इस तरह से ये इम्पॉसिबल है कि blockchain की टेक्नोलॉजी में डाटा को चेंज किया जा सके। रेदर देन कि आपके पास एक क्वांटम कंप्यूटर आ जाए जो कि इतना फास्ट हो कि वो पाँच मिनट में दस लाख ब्लॉक्स को माइन कर सके, तो फिर हम कह सकते हैं कि blockchain में ब्लॉक्स को, ब्लॉक्स का डेट, ब्लॉक्स के डाटा को चेंज किया जा सकता है, मतलब कि हैक किया जा सकता है। लेकिन हमारे पास अभी तक क्वांटम कंप्यूटर की एक्सेस नहीं है, इसलिए ये इम्पॉसिबल है। लेकिन फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है। सो इस तरह से एक blockchain आपके डाटा को सिक्योर करती है। So guys, in the next video हम blockchain की एक और करैक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करेंगे जो कि पीयर टू पीयर नेटवर्क है। So stay in touch. Allah bless you all. Take care. अल्लाह हाफिज़।